आज हम इस टॉपिक पर बात करने वाले हैं वह है वहаф ira तो कुछ ऐसे स्टेट्स महारास्टा, MP अगर देखा जा हैं तो हर साल तुठ जब नाइंटीन långग तुजण टन्टीवन जो डेथ रेट है जो इनके सुसाइडल केसे जहें वो बढ़ती जा रहे हैं और बहुत ज्यादा बढ़ रहे हैं क्या-क्या दीजन ही इनकी बात कर लें एजुकेशनल डीजन में टरहें और साइबर मुली हो गया इस तरह से कई रीजन से इन सारे रीजन को हम आज यहां पर अच्छे से एक्स्प्रेइन करने वाले हैं कुछ आपको नया टॉपिक लगता है कि यहां पर यह बताना चाहिए तो आप कमेंट में जरूर बताना एक्चिली होता क्यों है साइप पहला अपना टॉपिक है एजुकेशनल प्रेसर जो टीनेजर से जो इस्टुएंट है उन दूसरा पॉइंट है मेंटल हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्रम डिप्रेशन हो गया वरी हो गया यह सारे प्रॉब्रम आइसोलेशन एंड लोनली लेस एजुकेशन प्रेशर से भी ज़्यादा बड़ी चीज हो जाती है तो मेंटल हेल्थ यह भी सुसाइट का एक डिजर लेख नहीं है या फिर घर गेवी रखके या फिर जमीन बेज चारिक लोग बाहर पढ़ाने के लिए बेज़ते हैं यह अच्छे क्लिए करते हैं कि वह आगे पढ़ लेगा तो आगे कुछ कर लेगा पढ़ना स्टार्ट करते हैं तब उनको पतलता कि यार यह मेरे बस की ब और लास्ट में वह सक्सेज नहीं हो पाई घरवालों ने बहुत ज्यादा खट्चे कर रखे हैं तो उसकी वैसे वह डिप्रेशन में चला जाता है प्रिप्ट में आता है शाइबर बुलींग जितना ही ओन लाइन अच्छा हुआ है कुछ लोग के लिए परिसानी वाले चीज हो गई है ओनलाइन ट्रैपिंग होती है उनको ओनलाइन डराया जाता है धमका जाता है फोटोर बनाया जाते हैं ख्लिकिंग कीया जाते हैं और जब लेना चालू करेंगा अलग से खर्जी हो जाते हैं कंडिशन बिगड़ने लगती है बच्चा डिप्रेशन में जाने लगता है लेकाउप सपोर्ट यानि सपोर्ट की कमी जो होती है पैरेंट्स अगर सुनने होंगे तो उन्होंने भी फील किया होगा वह बच्चे से पूछन पूटम नहीं कर पाता और छोटा कुछन होगा तो मेरी इंसल्ट हो जाएगी दिमाग के अंदर सोचता रहता कि यार ऐसा कैसे होगा यह कैसे होगा कुछ बच्चे होते हैं कि कोई बात नीं है तो पूछना चाहिए लिकिन कुछ बच्चे नहीं पूछ पाते हैं और उसकी जासे मेंटल डिसॉडर्स होना स्टार्ट हो जाता है ज्यादा पर लिके पागल हो गया इस तरह से भी कुछ लोग बोलने लगते हैं कोई भी उसको समझ नहीं बाता उसको किस चीच की जरुवत थी किस चीच की नीड थी और हम उस चीच को नहीं प्रवाइड करा हैं और वो एजुकेशनल से रिलेटर बढ़ाइस रिलेटर ही बताते हैं कि ऐसे दिक्कत हो रही तो ऐसे ना हो ध्यान में रखना है अपने आसपास के बच्चों को भी समझने कोसिस करें या फिर टीचर को बोला कि उनको गाइड करें खुद गाइड करें जिससे यह सारी जीजे बस सकें और यह वीडियो ज्यादा ज्यादा लोगों तर्स्याइए